कि आप सब लोग उमीद करती हूं आप सब लोग ठीक होंगे आज मैं आप लोग को सॉफ्ट पार्टी मेकप सिखाऊंगी जो कि गोल्ड पर होगा और बहुत इजी टैक्निक्स के साथ आपको मैं सिखाऊंगी मेरे पास रिवाज की फ्लोलेस HP ऐच्डी शेडो पालिट है फिए सबसे पहले हमने नहीं एंट वाइब्व सबसक्राइब्वेश चाहिए होती है तरही option हैे यह Release बनानी है ठीक है इस तरीके से शेप देते हुए आपने आइब्रोज को अच्छे से शेप देते हैं ठीक है अंदर फिलिंग भी आप साथ करते जाएंगे इसको यहां से लाइट सा ब्लाइन कर देंगे ठीक है में पास एक मेट साइट का जो है ब्लैंडिंग ब्रेश है इसे मैं आइब्रोज को यहां से ब्लैंड कर दूंगी ताकि शार्पने सारी वह फतम हो जाए और यह एक नैच्रल लुक आजाए ठीक है इसका अपने अच्छी से ब्लैंड कर देना अच्छा मेरे पास ही तोड़ा औरेंज टाइप का कुछ शेड है इससे मैं क्रीज एरिया जो है वह कवर करूंगी ठीक है क्रीज लाइन हम बनाएंगे इससे इस तरीके से आपने ब्लैंड करना है पूरे एरिया पर ठीक है अच्छा से ब्लैंडिंग इतनी अच्छी ब्लैंडिंग करेंगे आप लोग उतना अच्छा शेड हमारा जो है वह लुक देगा अच्छा जी हमारे पास डार्क ब्राउन शेड है वह हमने कॉर्णर्स क्रीएट करना है क्योंकि हमें थोड़ा सा इन्हांस भी करना है बहुत जादा शार्फ लुक नहीं देना लेकिन जो है जब हम कॉर्णर्स बनाते हैं तो इससे लुक जा इसका वह अच्छा हो जाता है और फोड़ा एक्ट्रक्टिव हो जाती है इस तरी किसे अपने सको पूरा है इधर घ्रवाज एक अशेड को कि कि एस क्प्राइब करना देख रहे हुगे लोग मैं किस तरी कि से ब्रश को चला रही हूँ और ब्लैंट जो हमारा शेड होता जा रहा है ठीक है ये इतना अच्छा ब्लाइंड करेंगे न अच्छा लूक क्रिए दोगा इसमें बहुत यूज किया तो मेरा यह थोड़ा ही रह गया लेकिन यह बहुत प्यारा शेयर इसका कलर बहुत अच्छा है इससे हमने जहें अपना आई बॉल जो हमें करना है इसको शेफ देते हुए इस तरीके से आपने इसको शेफ देना है और अच्छे से ब्लाइंड कर देना है इनर साइट पे आप लोग देख सकते हैं मैं किस तरीके से शेफ कर रही हूँ आप इस तरीके से इसको क्रेट करना है और इस तरीके से लगकर करके आपने शेट को ब्लैंड कर देना है यह मैं इजी टैकनिक्स के साथ आप लोग को बता रहीं जो कि आप लोग घर पे भी खुद से अपने मेकप भी कर सकते हैं बहुत सॉफ्ट लुक के लिए बहुत इजी टैकनिक्स के साथ और टू शेड़ मेकप मेरे पास यह थोड़ा सा रैड मरून टाइप का ही शेड है इसको मैं अंडर आई पे लगाऊंगी इस तरीके से आपने यह बहुत प्यारा लुक आता है कि सॉफ्ट मेकप में अगर आप इस तरीके से अंडर आई पे कोई भी अंडर आई पे जो मैंने राट मरून शेड लगाए इसको ब्लाइंड करना आई इस अपन करें इतना ब्लाइंड नहीं होता बस हमें तो आसा विल्कुल लाइन ना प्रॉपर क्रियेट नजर आए वह अच्छी नहीं लग ज़िए इसको ब्लाइंड करने के इसका शेड को अधिक लेते जाना है आपने इसको अच्छी से ब्लाइंड करते हुए पूरी अधर तो आप यह बड़ा क्या लुक दे रहा हता है ठीक है यह हमारा और मेरे पास मिस्स रोज की ग्लीटर पैलेट है इसका मैं रोज रोज़ इसका मैं रोज इसका मैं अप्लाइब करूंगी विदाओट सिलर यह लग जाते हैं एजी ली और बहुत प्यारा लुक दे रहे होते हैं यह लोग देख सकते हैं कितना प्यारा इसके लुक क्रेट हुए ठीक है इस तरीक से अपने सिर्फ में लगाना है अपने अप्लाइब करना है कि अच्छी भी लगा देना है मस्कारा ठीक है इस तरीके से अच्छी से अच्छी लाइना लगाएंगे ब्ल्कुल मुराल का वाइट काजल है ठीक है इसको हमने काजल लगाना है आइस उपन करें लाइट सा हम लगाएंगे ब्ल्कुल कि कहां अची थे करेंगे क्यांतर तो इसंदों पर देँखने ऊऑन्षबूर करेंगे भी आइस उपनियर दों यह वरहेद वी स्लिट हम उम्म है इस स्धुथा किक हम जमेंगे लाइट साफ्ट गडफनकुल का तरूठ समयखना है एणिशिमार है आइस ऑपिन करें ठीक है चीज पर हाइलाइटिंग करने हैं तो डीस ही हमने ठीक है अच्छा जी विएर्स हमारा आज का मेंकप आलमोस्ट कम्प्लीट हो चुका है आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा लोग क्रियेट हुआ है और बहुत एजी टेक्निक्स के साथ मैंने किससे इंती की टेक्रिशन के साथ मीपराइब करें आपना ख्याल रखियेगा अ झाल झाल